नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने Shree Hari City Vlogs channel में। तो आज हम आपको अफ्रीकन सारस दिखाने वाले हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, अफ्रीकन सारस। अफ्रीकन सारस को अंग्रेजी में ग्रे क्राउन क्रेन बोला जाता है। इसके सिर पे कलगी होती है। तो आज हम आपको दुबई के लव लेक का दिखाने वाले हैं। यहाँ पे बहुत सारी अफ्रीकन सारस हैं, जैसा कि हम बहुत सारी वीडियो इस पे बना चुके हैं। Dubai Love Lake के ऊपर यहाँ पे बहुत सारे पंछी हैं, मछलियाँ हैं, जानवर हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं अलग-अलग। तो सबको दिखाया है हमने डिटेल में, वो वाली वीडियो हमारी ज़रूर देखें। तो आज हम आपको फ़िलहाल तो दिखाने वाले हैं अफ्रीकन सारस। ये अफ्रीका से मंगाई गई सारस हैं। ये सारस नाचते हैं, गाते हैं और फीमेल सारस को रिझाने के लिए सब काम करते हैं। ये देखो नाच रहे हैं, ये देखो कह रहे हैं याहू याहू, लड़की मिल गई, लड़की मिल गई। ये देखो कितने उछल रहे हैं, कूद रहे हैं, बोल रहे हैं याहू याहू, अब मेरी शादी होगी, अब मेरी शादी होगी, हे दोस्त मेरी शादी होगी, मेरी शादी होगी, लड़की मिल गई, पापा ने लड़की सेलेक्ट कर दी। देखो कितना उछल कूद कर रहे हैं। यहाँ पे खाना खा रहे हैं। बेसिकली ये दाने खाते हैं, कीड़े मकोड़े खाते हैं और मछलियाँ खाते हैं। ये दलदली क्षेत्रों में ज़्यादा रहते हैं, तालाब के किनारों के आसपास। और भारत जैसे जगह में ये, अ, धान जो होता है, धान के खेत होते हैं, वहाँ पे रहते हैं, उसके आसपास देखा जाता है इनको। अभी इनकी तादाद बहुत कम हो गई है, सरकार ने इस पे कदम उठाया है काफ़ी। फिलहाल तो हम दुबई का आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पे ये अफ्रीका से मंगाए गए सारस हैं। इनकी अलग-अलग प्रजातियाँ होती हैं, अलग-अलग कलर के पाए जाते हैं ये। इनमें बहुत वैरायटी है और ये ऊंचाई में एक मीटर तक ऊंचे होते हैं। अगर इनको इंसानों की देखरेख में रखा जाए तो ये न-, नब्बे साल तक जीते हैं। इनकी उम्र काफ़ी होती है। जो, अ, मे-, अ, मेल सारस होता है उसका वजन पैंतालीस किलो तक होता है, चालीस से पैंतालीस किलो के बीच। और जो फीमेल सारस होती है उसका वजन चालीस से, पैंतीस से चालीस किलो के बीच होता है। तो उड़ने वाले पंछियों में लगभग सबसे अपनी प्रजाति के सबसे ऊंचे पंछी हैं। सबसे अ, ऊ-, हाइट वाले पंछी हैं। ये बहुत सुंदर होते हैं। ये अफ्रीकन जो पंछी है, अफ्रीकन सारस जो है, इसके सिर के ऊपर कलगी पाई जाती है, मुकुट जैसी लगती है, ये देख सकते हो आप। ये बहुत सुंदर, बहुत प्यारे होते हैं। अलग अलग रंगों के पाए जाते हैं। भारत में सफ़ेद से कलर का पाया जाता है सारस, यहाँ पे ग्रे कलर का है। ये अफ्रीका के जंगलों से हम बता ही चुके हैं आपको कि मंगाए गए हैं। तो ये अफ्रीकन सारस हैं। ये अपने फीमेल पार्टनर को रिझाने के लिए अच्छा अच्छा नाचते हैं। और ये सालों साल तक एक ही पार्टनर के साथ रहते हैं। ये साल में ये जब इनको अंडे देने का सीज़न आता है तो ये दो दो अंडे तक देते हैं एक साल में। और जो अन, जो अंडे हैं उनसे बच्चे निकलने के बाद वो आठ नौ महीने तक लगभग इनके साथ रहते हैं अपने माता पिता के। उसके बाद ये जो बच्चे हैं इनके जो बड़े हो जाते हैं तो आठ नौ महीने के साल भर के बाद वो अपने ग्रुप में चले जाते हैं। तो विशेषज्ञ विशेषज्ञ जो हैं, जो सारस के ऊपर डिटेलिंग करते हैं, उन्होंने बताया है कि जो ग्रुप में रहने वाले सारस हैं वो ज़्यादा यंग होते हैं, ज़्यादा जवान होते हैं और वे ग्रुप में तब तक ही रहते हैं जब तक उनको कोई फीमेल पार्टनर नहीं मिल जाती। जैसे उनको फीमेल पार्टनर मिल जाती है तो वो उसके साथ ग्रुप से अलग हो जाते हैं, दोनों साथ साथ रहते हैं, अपना परिवार ग्रो करते हैं, फिर फलते फूलते हैं। और बाकी जब तक इनको फीमेल पार्टनर नहीं मिलती तो ग्रुप में ही रहना है इनको। तो अद्भुत नज़ारा होता है वो। ये बहुत सुंदर होते हैं, बहुत प्यारे होते हैं, देख सकते हो आप। कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि इनकी जब फीमेल पार्टनर को कुछ हो जाता है या दोनों में जोड़े में से मेल फीमेल में से कोई एक नहीं रहता, मर जाता है, तो ये ये भी उसकी याद में मर जाते हैं, मतलब अकेले रहते हैं और ऐसी शोक में मर जाते हैं। पर विशेषज्ञ बोलते हैं कि ऐसा नहीं है, जब इनका पार्टनर मर जाता है, नहीं रहता है, तो ये दूसरा पार्टनर चुन लेते हैं, लेकिन बेसिकली एक ही पार्टनर के साथ ज़्यादातर रहते हैं। ये बहुत सुंदर, बहुत प्यारे होते हैं। इनके सिर पे जो मुकुट है वो बहुत सुंदर है। ये बहुत तेज आवाज़ निकालते हैं, बहुत तेज चिल्लाते हैं। ये देखिए एक बच्चा है, ये अपने घोंसले से निकला है। इसके मम्मी पापा इसको खाना सिखा रहे हैं कि इस तरह से खा, ऐसे मुंह मुंह से निकाल निकाल के खा। बच्चा कह रहा है मैं कैसे खाऊं मम्मी, मेरी तो चोंच भी बड़ी नहीं है, छोटी सी चोंच है, मुंह में मेरी नाक में पानी चला जा रहा है बार बार। आपने तो बोल दिया खा, पर मैं कैसे खाऊं। ये देखो बच्चा बेचारा डूब रहा है, कह रहा है मम्मी मैं तो डूब जा रहा हूँ।
डूब जा रहा हूँ। मम्मी कह रही है नहीं डूबेगा बेटा, इस तरह से खाओ। तो इनको सिखा रहे हैं कि क्या खाना है क्या नहीं खाना। बच्चा कह रहा है कि मेरे मुंह में तो मिट्टी चली गई, कैसे खाऊं मैं। ये देख रहा है, सीख रहा है कि अरे इस तरह से खाऊं, कैसे खाऊं। बहुत मासूम से बच्चे होते हैं। इन बच्चों में बाद में कलर विकसित होते हैं। बचपन में ऐसे होते हैं ब्राउन से कलर के, सारे कलर इनमें बाद में आते हैं। कलगी भी सिर के ऊपर बाद में ही आती है। इसकी मम्मी चली गई दूसरे बच्चे को देखने कि इनका घोंसला है घास के ऊपर। ये बच्चा कह रहा है अरे मम्मी तुम उधर जा रही हो, मैं कहाँ जाऊँ, मैं कैसे सीखूँ खाना पीना। तो वो बोल रही है तो पापा को फॉलो कर। तो बच्चा अपने पापा के पीछे चला गया। तो हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर हमारा वीडियो पसंद आ रहा है आपको तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। खुश रहिए, मस्त रहिए।